नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए बकुल कथा का छठा अध्याय। बकुल कथा से संबंधित सारे अध्याय आपको हमारे प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। अभी तक हमने पढ़ा था कि अनामिका देवी यानी कि बकुल को उसकी माँ की लिखी कॉपियाँ जो है वो प्राप्त नहीं होती है, तो वो अपनी बड़ी बहन सजली दी को इसके लिए लिखती है और वो जिस जलसे में भाग लेने जाती है किंतु वहाँ काफ़ी तोड़फोड़ हो जाती है। अब आगे इस खबर से स्तब्ध रह गई अनामिका देवी। सदा हंसते हुए वह प्रियदर्शन भले आदमी अनामिका देवी उन्हीं के यहाँ ठहरी थी। एक ही दिन में उनसे आत्मीयता हो गई। नाम है उनका अनिल, पर उनकी माँ उन्हें नेनू नेनू कहकर पुकारती थी। उन्होंने हंसते हुए कहा था, तो मुझे अपना मान सम्मान नहीं रखने दोगी माँ? देखिए तो आप जैसी लेखिका के सामने इतने बड़े लड़के को ऐसे ही ना पुकारती है। बड़ा अच्छा घरेलू परिवेश, प्रीति कर, कम से कम अनामिका देवी के लिए तो। बहुत बार बहुतों के यहाँ एक अजीब सी कृत्रिमता देखने को मिलती है। वे हर पल अपने मन को यह सोचकर जागरूक रखे बिना नहीं रह सकते कि अनामिका देवी एक लेखिका है। अस्वाभाविक सा लगता है। इस पर अनामिका देवी ने हंसते हुए कहा था, मैं इससे अवाक नहीं हो रही हूँ। मेरा भी पुकार का एक नाम है जिसे सुनने से लेखिका जैसा कतई नहीं लगेगा। वह बोले, अधिवेशन हो, हो जाने दीजिए, फिर आपने जो आपके लिखने की कहानी मैं सुनूंगा। लिखने की कहानी क्या होती है? अनामिका देवी हंसी। अनिल बाबू ने कहा, वाह, कहानी नहीं होती? खैर कहानी ना सही, इतिहास ही। कब से लिख रही हैं? लिखने की प्रेरणा कहाँ से, कैसे मिली, कैसे पहली रचना छपी, वही सब। अनामिका देवी, वाल्मीकि कहानी तो जानते हैं ना, मरा मरा कहते कहते राम राम, मेरे साथ ही लगभग यही हुआ समझिए। खेलना मेरे लिए जाने कब कैसे लिखना हो गया, लिहाजा क्यों लिखने लगी, किससे प्रेरणा मिली, यह सब मैं नहीं बता सकती। अनिल बाबू की पत्नी ने कहा, अजी आप इन्हें नहाने धोने भी देंगे या नहीं? अभी तो कृपा कीजिए, बातें फिर होंगी। यह फिर फिर नहीं मिला। सारा परिवेश ही ध्वंस हो गया। अनामिका देवी को हठात भयानक कुंठा सी हो आई, जैसे खुद को ही वह अपराधी सा महसूस करने लगी। अनिल बाबू के ही यहाँ तो ठहरी है। इस संकट के समय अनिल बाबू की माँ और पत्नी उनकी सुविधा असुविधा आहार के आयोजन में व्यस्त होंगी। शायद हो कि अनामिका देवी को ना, वे ना भी सोचे चाहे, अनामिका देवी आप ही अपने को अशुभ मानने सोचने लगी। सोचने का कोई कारण नहीं, फिर भी सोच रही हैं और सोचकर उस झिझक का अंत नहीं रह जाता। अभी ही तो उन्हें उनके यहाँ जाना है, खाना है, सोना है। इस इससे तो अच्छा मुझे भी लोगों ने उसी स्कूल के किसी कमरे में टिकाया होता, लेकिन नहीं, महिला को महिला जैसे आदर से ही तो रखेंगे इस मुख्य आयोजक के ही यहाँ। पर उन्हें लग रहा था कि मैं कैसे अनिल बाबू की माँ के सामने खड़ी होंगी जाकर। आवाज़ अचानक सुनाई पड़ा, कोई कह रहा था, नाक की हड्डी छोड़ो भी, ऐसी कोई खतरनाक बात नहीं। सुनकर बुरा लगा, खतरनाक नहीं है तो क्या कुछ नहीं। जिस चोट से उत्सव का सुर थम जाता है, नृत्य का ताल भंग हो जाता है और वीणा के तार टूट जाते हैं तो दुख की बात नहीं। ऐसे आघात से कितनी बार कितने अवसर बेकार हो जाते हैं। जानलेवा नहीं, किंतु पीड़ा देने वाली निश्चित ही थी। सारा घर जैसे सहमा सहमा सा था, जैसे शोक की छाया छिपी हुई हो कहीं। यह अप्रत्याशित आघात उस उत्साही आदमी के मन को कि कितनी क्षति करेगा, यह सोचकर जननी जाया शंकित हो रही थी। रात को उन्हें अस्पताल से नहीं आने दिया। कल की हालत देखकर ही आने देंगे लोग। टूटा मन किए उनकी माँ और पत्नी अनामिका देवी से मामूली दो एक बात बोली और फिर उन्हें उस बहू के हाथों सौंप दिया। वह बहू जो कलकत्ते की है, जो आज दिन भर छाया सी उनके साथ साथ डोलती रही। भूख नहीं है कहकर थोड़ा सा जलपान करके लेट गई वह। उनकी मसहरी लगा देने को आई बहू हठात बिस्तर के पायताने बैठकर एक दीर्घ निश्वास छोड़ती हुई बोली, आप तो इतने नए प्लॉटों पर कहानी लिखती हैं, फिर भी मैं आपको एक प्लॉट दे सकती हूँ। अनामिका देवी के मन में कि एक हंसी की बारीक रेखा खींच गई। प्लॉट यानी अपनी जीवन कथा, जिसे बहुतेरे लोग अद्भुत, मौलिक और दुनिया में सबसे दुखमय समझते हैं। बेशक दुखी सुखी संतुष्ट लोग अपने जीवन को उपन्यास का प्लॉट नहीं समझते, ऐसा समझते हैं दुखी लोग, दुख भोगी लोग। दिन भर तो बहू बड़ी हंसमुख सी लगी, लेकिन अभी एकाएक देखा उसके चेहरे पर उदासी है। दीर्घ निश्वास छोड़ती हुई कह रही है, मैं आपको एक प्लॉट दे सकती हूँ, तो दुख विलासी है, जिस विलास की उत्पत्ति अपने प्रति अधिक मूल्यबोध से होती है। मुझे जो चाहिए था नहीं मिला, इसी सोच से सांस लेती है। सारे प्राप्य को ही अस्वादहीन बनाकर सदा दुख पाती है। बहू का नाम है नमिता, अनिल बाबू के भांजे की स्त्री। किंतु अपने ममिया ससुर के यहाँ क्यों रहती है? पति कहाँ है इसका? अनामिका देवी के मन में यह प्रश्न उठा था, परंतु मुंह से यह नहीं पूछा जा सकता। फिर भी यह नहीं सोचा था कि ऐसा दीर्घ निश्वास सुनना पड़ेगा। सुनकर भी नहीं सुनने जैसा भाव दिखाया। कहा, मेरे जीवन की राह की धूल रेती में ही उपन्यास के उपादान बिखरे पड़े हैं। प्लॉट तो रोज ही जमा हो रहा है। मसलन आज जो घटना घटी, यह भी क्या किसी नाटक का प्लॉट नहीं हो सकता? नमिता कुछ चंचल सी हुई मानो। उन्हें लगा कि नमिता को तत्व की यह बात अच्छी नहीं लगी, या ठीक से उसने सुना भी नहीं, इसलिए जाने कैसे अनमने भाव से बोली, जी सो तो है, पर यह तो एक सामयिक घटना है। हो सकता है अगले साल और भी अधिक धूमधाम से साहित्य समारोह हो, परंतु जो नाटक दोबारा अभिनीत नहीं होता उसका क्या होगा? अनामिका देवी कुछ चकित हुई।
दुबली, पतली, सुंदर सी सीधी सादी तरुणी के मुख से इस तरह की बात की आशा नहीं की थी उन्होंने। धीरे से बोली, उसकी भी कहीं कोई सार्थक परिसमाप्ति है? ना नहीं है। नमिता बिस्तर से उतर गई, मसहरी लगाने लगी। जैसे एकदम उसने अपने को संयत कर लिया हो। अनामिका देवी मसहरी से बाहर निकल आई, बोली, अभी नींद नहीं आएगी, बैठो, तुमसे गपशप करूं। नहीं नहीं, सो जाइए आप, बड़ा झमेला हुआ, मैं आपको बातों में उलझा रही हूँ, देखेंगी तो मामी जी नाराज होंगी। खूब। तुम कहाँ उलझा रही हो, मैं खुद ही बातें करने के लिए उठी। बैठो बैठो, या तुम्हें ही नींद आ रही है? मुझे नींद? बहू हंसी। अनामिका देवी ने बाकी आकी राह से विलंब नहीं किया, बिल्कुल सीधे पूछ बैठे, अच्छा तुम्हारे पति को नहीं देखा? कलकत्ते में काम करते हैं शायद। नमिता कुछ देर चुप ही रही। उसके बाद एकाएक बोल उठी, कलकत्ते में नहीं काम करते हैं, ऋषिकेश में हैं, पर भव का काम है, साधु हो गए हैं, कहकर वह कमरे से बाहर चली गई। अतएव प्लाट पानी जैसा निर्मल हो गया। हालांकि ऐसे एक अनोखे प्लॉट की कल्पना उन्होंने की नहीं थी। सोचा था सांसारिक घात प्रतिघात की अत्यंत ही गतानुगत कोई कहानी बड़ा चढ़ाकर कहेगी नमिता, या फिर जीवन के पहले प्रेम की व्यर्थता, जो कि और भी अमौलिक है। किंतु नमिता नाम की इस बहू ने मानो घर की एक ऐसी खिड़की खोल दी जो बिल्कुल अप्रत्याशित थी। अनामिका देवी अवाक होकर सोचने लगी, वह छोकरा यदि इतनी जल्दी ही परिपक्व हो गया था तो ब्याह क्यों किया? ब्याह किए हुए हुए भी दिन कितने, मेरी बच्ची सी तो बहू है। आह, उसे थोड़ा और सा स्नेह देना था, उसे अपने और निकट बिठाना था। बुलाए उसे? नहीं, यह तो पागलपन होगा, और हो सकता है वह अब मुंह से एक शब्द भी ना कहे। कौन सी घड़ी अब क्या जो कर बैठती है। ऐसे ही हठात खोए हुए क्षण हठात खामोश हो गए क्षण, यही तो जीवन के बहुत कुछ सुना जाते हैं। बत्ती बुझा दी उन्होंने, खिड़की के सामने जाकर खड़ी हुई, बिल्कुल अनचिन्हा एक दृश्य, गुप अंधेरा, माथे पर शीन नक्षत्र का प्रकाश, सारी पृष्ठभूमि मानव वर्तमान को पोछे दे रही है। कुछ देर तक खड़ी रही, फिर धीरे धीरे चलकर बिस्तर पर आ बैठी और ठीक उसी क्षण बकुल आकर सामने खड़ी हो गई। उसी अंधेरे में, अंधकार में वह साफ दिखाई नहीं पड़ी, पर उसकी व्यंग हंसी साफ सुनी गई। हाय राम, मुझे बिल्कुल भूल ही गई, सिर्फ कह दिया कॉपी खो दी है। अनामिका देवी उस छाया के नजदीक गई, बोली, नहीं नहीं, एकाएक देख रही हूँ, खोई नहीं है, मेरे पास ही है, तुम्हारी सारी तस्वीरें देख रही हूँ। वही तो तुम निर्मल नाम के उस लड़के के आमने सामने खड़ी हो, वही तो तुम अपने बड़े भाई के सामने माथा झुकाए चली जा रही हो, वही तो, वही तो तुम्हारी सजली दी पारुल और तुम कविता मिलाने का खेल खेल रही हो, वही तो मृत्युशैया पर लेटी अपनी माँ की आंखें मूंदे मुखड़े की और एक टक कर देख रही हो। सब देख पा रही हो, देख पा रही हूँ। मातृशोक की गहरी विषमता से तो मैं भी तो तुम्हारी उत्सुक दृष्टि की प्रतीक्षा, उस मृत्यु के झले झमेले में दो परिवारों में घनिष्ठता बढ़ गई है, बाँध कुछ टूट गया है। उस समय बकुल का बड़ा भाई हर पल चौकसी करता हुआ यह नहीं देख रहा था, देख रहा है कि बेहया बकुल बगल के मकान के उस छोकरे के सामने खड़ी हो गई है या नहीं। हाँ, बकुल के बड़े भाई ने ही यह गुरु उत्तरदायित्व अपने ऊपर लिया था। किसी मौके से बकुल लुक छुप कर बगल के मकान के लड़के के आमने सामने होती है या नहीं, यह देखने का भार। अच्छा, उस युग में बाल्य और कौशार्य की सीमा रेखा उम्र की किस रेखा पर खींची जाती थी, बकुल नहीं जानती। बकुल दस ग्यारह साल की उम्र में सुनती आई है, धड़ंग लड़की, तुम्हें बरामदे पर खड़े रहने की इतनी क्या जरूरत पड़ी है? इस पर इस घर उस घर घूमती फिरती रहती है, जाकर गृहस्थी के काम काज करो ना, छत पर घूम घूम रही हो, क्यों बड़ी हो गई है, यह ख्याल कब होगा? बड़ा भाई कहता था, पिता कहते थे, और ज्यादा बड़ा भाई ही कहता था। और बड़े भाई की उस शासनवाणी में हित चेष्टा की अपेक्षा आक्रोश ही स्पष्ट था। बगल वाले घर के उस निर्मल को इस घर की बकुल के प्रति खासी एक दुर्बलता है। वह सत, सत्य बड़े भाई की निगाहों में पड़ने में देर नहीं हुई थी, इसलिए इधर उधर कुछ देखते ही बड़े भाई के शरीर की नस नस में दौड़ता हुआ सनातनी लहू गर्म हो उठता, शासन की मात्रा बढ़ जाती थी। उसे निर्मल फूटी आंखों नहीं सुहाता। क्या इसलिए कि निर्मल बड़े आदमी का इकलौता बेटा है? बकुल की माँ जिंदा थी तब बकुल को फिर एक भी एक बल था। बड़े बेटे की पारिवारिक पवित्रता की रक्षा के लिए यह कर्तव्य पालन देखकर माँ बिगड़ कर कहती, तुम सब बातों पर इतनी नजर रखने की क्या पड़ी है? मना करना होगा तो मैं मना करूंगी। तुम नजर रखती हो तब तो बात ही कुछ और होती, बड़ा लड़का कहता। माँ के मुंह पर ही मुंह फुलाकर कह देता, मगर देखता तो नहीं हूँ कि वह नजर रखती हो, बल्कि हम लोगों से होड़ लेकर बेटी को उकसाते ही तो देखता हूँ। लड़की बड़ी मान दुलारी है ना। माँ चुप हो जाती। कभी कभी केवल उनकी आंखों में चिंगारी लहक उठती थी, फिर भी बकुल को ही बुलाकर कहती, बड़े भैया को जो पसंद नहीं है वह उनके सामने मत करो। बचपन से ही माँ ने बकुल आदि को सिखाया है, जो करना है हिम्मत के साथ करो, लुक छिप कर कभी मत करना। मगर अपने बड़े बेटे के तीखे कड़वे व्यंग भरे चेहरे को देखकर कहती, उसके सामने मत करो। यह नहीं कहती कि कभी मत करना। किंतु बकुल की किस्मत से माँ थी ही कितने दिन, मरने से बहुत पहले ही तो घर वालों की दृष्टि में मर चुकी थी, छा कहाँ दे सकी। उसके बाद तो सूरज की प्रखर धूप के नीचे सनातनी परिवार के जाता तले भैया के आमने सामने खड़ा होना पड़ा बकुल को। बड़े भैया अकारण ही जब कभी कह बैठते, उनके घर की खिड़की की तरफ हाँ किए क्या देख रही है, बता तो, बरामदे में खड़ी खड़ी इशारे से तो इससे बात हो रही थी। अपराध सच हो या झूठ, प्रतिवाद का साहस नहीं था बकुल में। वह सिर्फ सिर झुकाकर कहती, वाह रे, किससे भला। कहती, खिड़की की ओर क्यों खड़ी होने जाऊंगी। इससे ज्यादा जवाब देने की हिम्मत नहीं पड़ती। डर से उसकी छाती धड़का करती। आज की लड़कियां यदि बकुल की यह हालत देख पाती तो पता नहीं कितने चोरों से हंस पड़ती।
अनामिका देवी की भतीजी ही यदि उस अतीत की तस्वीर की दर्शक होती, वह शायद हंस नहीं उठती। इसके प्राण में माया है, ममता है, वह शायद चेहरे की रेखाओं पर सहानुभूति का एक प्रलेप लगाकर कहती, बेचारी। उनकी भतीजी ही क्यों? अनामिका देवी की भी तो उस भीरू और निर्बोध लड़की की ओर देखकर लगता है, बेचारी। बेचारी कैसी भीरू है, कैसी डरपोक। लेकिन भीरू होने के सिवाय चारा ही क्या था बकुल को? किसके भरोसे वह साहसी बने? बगल के मकान वाले उस लड़के के भरोसे? अनामिका देवी के होठों पर कृपा की एक पतली सी मुस्कुराहट खेल गई। हाथों में हाथ देने से ही सर्दियों में भी उस लड़के को पसीना आ जाता था। प्यार जैसी बात कहने से उसकी जीभ लटपटा जाती थी और ताई बुआ के डर से आंखों में सरसों फूल दिखता। उस समय ताई बुआ को भी शासन करने का पूरा अधिकार था। निर्मल नाम का वह लड़का उसकी निष्ठुर ताई के डर से सकपकाया रहता। ताई की घ्राण शक्ति भी बड़ी तीव्र थी। घर में जहाँ कहीं भी मछली रखी है, बिल्लियां जैसे उसकी गंध पा जाती हैं, वैसे ही ताई को घर में जहाँ भी क्यों ना हो अपराध उसकी महक मिल ही जाती थी। इसलिए निर्मल की छत से कि सीढ़ी घर या सात जन्म से धूल से अटे पड़े चौतरे को, जो घर के पिछवाड़े था, एकांत और निरापद सोचकर खड़े खड़े वे दो मिनट बात करते कि तभी ताई की धप धप सफ़ेद साड़ी के आंचल की कोर उनकी आंखों के सामने हिल उठती। हाय राम, तू यहाँ है निर्मल, और मैं तुझे तमाम घर में बछड़ा खोजते खोजते जैसा खोज रही हूँ। उन दो मिनटों से पहले के मिनट में निर्मल अपनी ताई की और नज़र के सामने ही था। मतलब कि जानकारी उनके सामने ही इधर उधर कर रहा था ताकि उसकी अनुपस्थिति की अवधि बड़ी देर की धूसरता में ना बिखर जाए। फिर भी ताई जी इतने में ही बछड़े की तरह उसे तमाम खोजकर घर के इस अवान्तर स्थान में ढूंढने आ गई, किंतु खोजने का कारण वह तो अनकहा ही रह गया। ताई को विस्मयोक्ति ने ही तो श्रोता युगल के कलेजे की छुरी में चीरक चीर कर उस पर नमक भी छिड़क दिया। अरे हाय, बकुल भी यही है? कब आई बिटिया रानी? आह मात्रहीना लड़की घर में टिक जो नहा पाती है, टोले का चक्कर काटती फिरती है। चल चल मेरे पास बैठकर चल। लाचार लाचार मातृहीना बालिका को मातृ स्नेह की छाया में आश्रय लेने के लिए सिट पिटाकर जाना पड़ा। निर्मल तो पहले ही हवा हो गया। गड़ी हुई कोई कैफियत देने की कोशिश नहीं की। ताई जी बाल विधवा हैं, अतएव निसंतान है। उनका सीमाहीन स्नेह समुद्र हर दम देवर के बेटे बेटियों की अभिशक्ति करता है। ये अभिशक्ति जीव क्यों ऐसे होंगे अकृतज्ञ कि उनके प्रति श्रद्धा न रखें, उनका आदर न करें? बकुल के लिए भी वैसा नहीं होने का उपाय है क्या? बकुल को ताई के साथ साथ उसकी निरामिष रसोई में जाना पड़ता। वह दरवाजे के पास बैठ जाती और ताई शाक चुनते हुए या छिलनी को चलाते हुए मीठे प्रश्न करती, अरे हाँ रे बकुल, तेरा बाप क्या कान में तेल डालकर सो रहा है? तेरे ब्याह के लिए कुछ ना कर रहा है?
कहना व्यर्थ है। बकुल की ओर से इस प्रश्न का कोई जवाब नहीं मिलता। ताई फिर पूछती, बातचीत कहीं हो भी रही है या नहीं सुनती है कुछ? उसके बाद उस निरुत्तर प्राणी की ओर से दृष्टि हटाकर निर्मल की माँ की ओर ताककर कहती, समझी छोटी बहू, बकुल का बाप अब बेटी का ब्याह ना करेगा, कद्दू कोड़े की तरह पकने को छोड़ देगा। निर्मल की माँ बड़ी सभ्य महिला थी, ऐसी बातों से उन्हें खींच होती थी, लेकिन उस तेज तर्रार झिटाने से बोलने की उन्हें जरूरत भी नहीं थी। इसलिए दोनों कुल बचाने की पद्धति थी से कहती, माँ के मर जाने से कुछ और टल गया, नहीं तो अब तक हो गया होता। भले आदमी ने तो और भी तीन तीन लड़कियों को पार किया है। इस युक्ति से ताई जी दबती नहीं, कहती, किया है समय काल में लड़कियों के छक्का पंजा हो उठने के पहले, अब तो क्रमशः जितना शेष उतना वेश। बकुल आज की उपन्यास पढ़ने वाली लड़की है, वह शायद कहीं प्रेम प्रेम करके बाप से कहेगी, बाबूजी हाड़ी ड्रोम ब्राह्मण कायस्थ जो भी हो मैं अमुक से ही ब्याह करूंगी। क्यों री बकुल ऐसा ही कहेगी? ताई हंस उठती। ताई के सामने का दांत टूटा हुआ था, उसी टूटे दांत की फाक से हंसी मानो छिटक छिटक कर बाहर निकलने लगती।